नमस्तार आप सभीकों मैं मधुपांडे टीजीटी हिंदी केंद्रिविद्याले दमों से आपके समक्षो पस्तितों कप्षा आठ कपाठ कामचोर लेकर ये वसंत भागतीन से लिया गया है बच्चो जैसा कι आप जानते हैं कि बच्चपन बहुत ही प्यारा होता है और बच्चपन में बच्चे बहुत श्यतानिया करते हैं बहुत ऐसे काम करते हैं जो कि उन्हें जीवन भर याद रह जाते हैं तो इस कहानी में भी कुछ ऐसा ही है यह कामचोर कहानी इस कहानी की लेखिका है इसमत जुगताई यह बच्चों के मनोविज्ञान से संबंदित कहानिया लिखती है और यह इनके द्वारा लिखेते श्रेश्ट कहानी है और इस कहानी में लेखिका ने कामचोरी के वास्तविक रूप को प्रस्तुत किया है कामचोर किस प्रकार किसी काम को करते हैं और उसका क्या पल नाम निकलता है यह इस कहानी में हास्य के रूप में वढ़ने थे चलिए तो शुरू करते हैं कहानी कामचोर बड़ी देर के वाद विवाद के बाद यह तै हुगा कि सचमुच नौकरों को निकाल दिया जाए आखिर ये मोटे-मोटे किस काम की है खिलकर पानी नहीं पीते इन्हें अपना काम खुद करने की आदत होनी चाहिए काम चोर कहीं के तुम लोग कुछ नहीं इतने सारे हो उस सारा दिन उधम मचाने के सिवा कुछ न कानी पीना शुरू किया तो बच्चों ये कहानी लेखिका ने बच्चों की ओर से लिखी है और इस कहानी में बच्चों को क्योंकि वो संयुक्त परिवार में रहते हैं तो इसलिए संक्या में बहुत सारे हैं बच्चे है ना तो उन बच्चों को डाट पड़ रही है कि मैं भी तो हिले लाकर मतलब खुद स्वयम चलकर जाकर अपना पानी यदि हमें पानी पीना है तो पानी पीना चाहिए हिलने में धक्के भी लग जाते हैं और हम किसी के दबैल तो थे नहीं कि कोई धक्का दे तो सह जाएं लीजिए पानी के मटकों के पास ही घमासानियों धो गया सुराहियां उधर लुड़की मटके धर गये कपड़े भीगे सुवलग यह भला काम करेंगे अम्माने निश्चय किया करेंगे कैसे नहीं देखो जी जो काम नहीं करेगा उसे राप का खाना हरगीज नहीं मिलेगा समझे यह लीजे बिलकुल शाही फर्मान जारी हो रहे है ना तो यहाँ पर आप देखिए दबेल मतलब दब्बू ठीके और घमासान मतलब भयाना घोर तो अब जब बच्चे पानी पीने के लिए स्वयम उठे तो उससे क्या हुआ उन्हें आपस में दूसरे के धक्के लगा तो जब एक को दूसरे का धक्का लगा तो वो कहां कम रहने वाला था वो कोई दब्बूत उ था नहीं वो भी वादुर था उसने भी धक्का दे दिया अब क्या हुआ कि पानी के मटकों के पास भयाना की उद्ध हो गया बच्चों के बीच में और जो सुराहियां थी बेबी इदर उदर उड़क गए, मटके भी इदर उदर गए और जो बच्चों ने पानी लेने के लिए जो जबड़ा किया हुस्मन की कपड़े भी भीग गए अब अम्मा ने जब ये दृष्य देखा तो उन्होंने सोचा है भगवान क्या ये काम करेंगे तो उनके पिताजी ने कहा कि काम तो इन्हें करना पड़ेगा नहीं तो इन्हें रात का खाना बिल्कुल नहीं मिलेगा बच्चे कहने लगे लीजिए ये राजा की आग्या शाही फर्मान मतलब राजा की आग्या जारी हो गई, मतलब राजा का आदेश आ गया, कि काम तो करने ही पड़ेगा, हम काम करने को तयार हैं, काम बताए जाएं, हमने दोहाई दी, बहुत से काम हैं, जो तुम कर सकते हो, मिसाल के लिए, यह दरी कितनी महली हो रही है, आंगन में कितना कूडा पड़ा है, पेड़ो तो यह काम करवाए नहीं जाएंगे, तुम सब को तनक्वा भी मिलेगी, अब्बा मिया ने कुछ काम बताए, और दूसरे कामों का हवाला भी दिया, माली को तनक्वा मिलती है, अगर सब बच्चे मिलकर पानी डालें, तो एहे, खुदा के लिए नहीं, घर में बाड़ा ज रहेगी अम्मा ने याचना की, फिर भी तनक्वा के सपने देखते हुए हम लोग काम पर तुल गए, एक दिन फरशी दरी पर बहुत से बच्चे जुट गए, और चारों और से कोने पकड़ कर छटकना शुरू किया, दो चार ने लकडियां लेकर धुआधार पिटाई काम है, यह दरी किती मेली हो रही है, आंगर में कितना कूड़ा है, पेड़ों में पानी देना है, और यह सब काम हम तुमसे मुक्त में नहीं करवाएंगे, हम तुमें इसकी बदले में तनक्वा मतलब बेतन देंगे, मिसाल मतलब उदारण के लिए, तो फिर जो अब्बा म कि यदि ये काम करेंगे, तो घर में बाड़ आ जाएगी, लेकिन जैसे ही वेतन की बात आई, तनक्वा मतलब वेतन, वैसे ही सारे बच्चे काम करने के लिए, एक दूसरे से भिड़ गए, तुल गए काम करने के लिए, और फर्ष पर जो दरी पड़ी हुई थी, उसके चा जारों को पकड़ कर उन्होंने जोर जोर से जटकना शुरू कर दिया, तो क्या हुआ, दरी में जो धूल जमी हुई थी, वो धूल पूरी वातावरण में फैल गई, और जो बच्चे थे, उनमें से दो चार ने तो क्या किया, कि लकडियां लेकर उस दरी की धूआधार पि पूश्किल हो गया, फिर क्या हुआ, सारा घर धूल से अट गया, खांसते खांसते सब बेदम हो गया, सारी धूल जो दरी पर थी, जो फर्ष पर थी, सब के सिरों पर जम गई, नाकों और आखों में भुस गई, बुरा हाल हो गया सबका, हम लोगों को तुरन आंगन में न भर गया और अब सांस लेना भी मुश्किल हो गया और पूरे घर वालों का खास्ते खास्ते बुरा हाल हो गया तो उनको वहां से भगाया गया बच्चों को अब इन्होंने बच्चों को जब बाहर निकाल दिया गया तो इन्होंने क्या सोचा कि अब चलो जाडू लगाएंग क्यों पैसे देंगे क्योंकि वो तन्क्वा देने वाले थे इसलिए सब काम करने के लिए तत्पर थे फिर क्या हुआ ज़ाडू क्योंकि एक थी और तन्क्वा लेने वाले उमीद्वार बहुत इसलिए एक शण भर में जाडू के पुरजे उड़ गए जितनी सीकें जिसके हाथ पड़ी वह उनसे ही उल्टे सीधे हाथ मारने लगा अम्मा ने सिर पीट लिया भाई ये बुजुर्ग काम करने दें तो इंसान काम करे जब ज़रा ज़रा सी बात पर टोकने लगे तो बस हो चुका काम अब बच्चों ने देखा कि जब चारों तरफ धूल ही धूल है पूरे गर में तो नोने का चलो अब हम जाडू लगाएंगे अब जाडू लगाने के लिए जाडू तो एक थी तनखवा लेने के लिए सारे बच्चे उथशुकते इसलिए सब के सब ज़राणे के लिए तक पर हो गया अब आप सोचो इतने सारे जाडू लगाने वाले हात और जाडू एक कोई किसी ने इदर से खीचा किसी ने उदर से कीचा और उस जाडू के पुर्जे पुर्जे उडगे मितला वो जाडू तूट गई और जिसके हाथ में जितनी जाडू की सीखें आई ही सभी अपनी अपनी सीखों से उल्टी सीधी जाडू लगाने लगे और अब अम्मा को बहुत गुस्सा हाया तो बच्चे क्या कहा रहे हैं? कि ये घर के बड़े बुड़े तो हमें काम ही नहीं करने देते हैं जब भी हम कुछ काम करते हैं तो जरा- Effect पर टोकने लगते हैं इस तरह से टोकेंगे तो बस हो चुका काम है ये बच्चों का ऐसा सोचना है है ना असल में जाडू देने से पहले जरा सा पानी छिड़क लेना चाहिए बस यहां खयाल आते ही तुरन दरी पर पानी छिड़का गया एक तो वैसे धूल से अटी हुई थी पानी पढ़ते ही सारी धूल की छड़कन गई अब सब आंगन से भी निकाले गये तै हुआ कि पे जिन्हें ये चीज़ें ना भी मिली वे डोंगे, कटोरे और गिलासीले भागे अब सब लोग नल पर टूप पड़े यहां भी घमासान मची की क्या मजाल जो एक पून पानी भी किसी के बरतन में आ सके ठुस समठास किसी बाल्टी पर पतीला और पतीले पर लोटा और भग मौसियों, फूफियों की कुमक बेजी गई, फौज मैदान में हथियार फेक कर पीठ दिखा गई, है न, अब क्या हुआ, कि जाडू लगा रहे थे, तो बच्चों के दिमाग में आया कि चलो, जाडू लगाने के पहले अधिम जरा सा पानी छड़क देंगे न, तो ये डरी पर पानी डाल दिया, और दरी फर तो बहुत सारी दूल थी, तो पानी पर देह उपकीचड बन गे, ठीक है? तो अब जब पूरी दरी पकीचड से सन गेई, तो उननको अब आंगन से भी निकाल दिया गया, न, वहां से भगाया गया, उनको, ते आ ownपनी पेड़ों मे वहां भी इनकी इतनी घमासान युद्ध हुआ यहां इतना बयानक युद्ध हुआ कि किसी के बरतन में एक बून भी पानी नहीं आया और बस उसके बाद लडाईया होने लगी वो जो बरतन पानी सीचने के लिए दे गए थे एक दूसरे को मारने लगे अब इनको वहां से भी भगाने के लिए इनके बड़े भाईयों, बहनों और बाकी रिष्टिदारों के कुमक मतलब होता है फौजी टुकडी तो इस फौजी टुकडी को इनको यहां से भगाने के लिए वेजा गया सबने इनको डाटा, डपटा तो ये वाली फौज भी मैदान में हतियार फैक कर पीठ दिखा गए ठीक है, तो सबके सब वहां से भागे क्योंकि बड़े भाई बेहन तो बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं कि हम तुमको छोड़ेंगे, उन्हें तो मौका चाहिए तो बस सारे के सारे उनसे डर कर भाग गए इस धींगा मुष्टी में कुछ बच्चे कीचड में लथपत हो गए जन्हें नहला कर कपड़े बदलवाने के लिए नौकरों की वर्तमान संख्या काफी नहीं थी पास के बंगलों से नौकर आए और चार आना प्रती बच्चा के हिसाब से नहलवाए गए हम लोग कायल हो गए कि सचमुच यह सफाई का काम अपने बस की बात नहीं और ना पेड़ों की देखवाल हमसे हो सकती है कम से कम मुर्गियां ही बंद कर दें बस शाम ही से जो बास चड़ी हाथ पड़ी लेकर मुर्गियां हांकने चले चल दडबे चल दडबे पर सहाब मुर्गियों को भी किसी ने हमारे विरुद्ध भड़का रखा था उट पटांग इधर उधर उदने लगी दो मुर्गियां खीर के प्यालों से जिन पर आया चांदी के वर्क लगा रही थी दोड़ती फड़़ाती हुई निकल गई तूफान गुजरने के बाद पता चला कि प्याले खाली हैं और सारी खीर दीदी के कामदाने के दोपटे और ताजे धुले सिर पर लगी हुई है और एक बड़ा सा मुर्गा अम्मा के खुले हुए पानदान में खूद पड़ा और कथे चूने में लुथडे हुए पंजे लेकर नानी अम्मा की सफे दूद जैसी चादर पर छापे मारता हुआ निकल गया तो धींगा मुश्ती मतलब धक्का मुक्य तो अब इस धक्का मुक्य में पानी पेड़ों को पानी देने की धक्का मुक्य में कुछ बच्चे कीचड में लटपत हो गए कीचड में बिल्कुल ऐसे छप गए कि उनको नहलवाने के लिए जो घर में नौकर थे न वे कम पड़ गए तो आसपास के बंगलों से नौकर बुलवाए गए और नौकरों ने भी चार आना प्रती बच्चा के हिसाब से लेकर उन बच्चों को नहलवाया है ना तो फिर बच्चे कहते हैं कि हम लोग भी इस बात को मान गए कि घर की सफाई करना या फिर पेड़ों में पानी देना ये हमारे बस का काम नहीं फिर बच्चों ने सोचे चलो अच्छा एक काम करते हैं इन मुर्गीयों को इनके दड़बों में बंद कर देते हैं पर जैसे ही वो मुर्गीयों के पास गए क्योंकि वो तो बास छड़ी जो कुछ भी उनको मिला वही लेकर पहुँच गए मुर्गियों को हापने के लिए और मुर्गियों विचारी डर गई तो बच्चे कह रहे हैं कि मुर्गियों को किसी ने हमारे विरुद भड़का रखा था फिर मुर्गियां क्या हुई बे डर कर इधर उधर उट पटांग दोड़ने लगी कहीं भी जहां भी जिस मुर्गि को जगे मिल रही थी वो दोड़ रही थी फिर दो मुर्गियां तो खीर के प्यालों में कूद गई जिन पर आया चांदी के वर्क लगा रही थी और बाद में जब ये सारा तूफान गुजर गया तो पता चला के वो सारी खीर दीदी के दोपट्टे और उसके धुले हुए सिर पर लगी हुई है और एक बड़ा सा मुर्गा जो था न वो अम्मा के पांदान में कत्था और चूना में कूद गया अब उसके पंजों में कत्था और चूना गया वो वहां से तो इस तूफान के गुजर जाने के बाद बहुत ही घर की अस्तवयस्तिता बढ़ गई फिर एक मुर्गी दाल की पतीली में छपाप मार कर भागी और सीधी जाकर मोरी में इस तेजी से फिस्डी कि सारी कीचड मौसी जी के मोह पर पड़ी जो बैठी हुई हाथ मोह धो रही थे इधर सारी मुर्गियां बे नकेल का उट बनी चारों तरब दोड रही थे एक भी दड़वे में जाने को राजीना थी इधर किसी को सूजी कि जो भेडे आई हुई है लगे हाथ उन्हें भी दाना खिला दिया जाए दिन भर की भूकी भेडें दाने का सूप देखकर जो सब की सब जप्टी तो भाग कर जाना कठिन हो गया लश्टम पश्टम तक्तों पर चड़ गई पर भेड चाल मशूर है उनकी नजर तो बस दाने के सूप पर जमी हुई थी पलंगों को फलांगती बरतन लुड़काती साथ साथ चड़ गई तक्त पर बानी दीदी का दुपट्टा फैला हुआ था जिस पर गोकरी चमपा और सलमा सितारे रखकर बड़ी दी मुगलानी बुगा को कुछ बता रही थी बेडे बहुत में संकूच सबको रौंधती मेंगनों का छड़काओ करती हुई दोड़ गए अब क्या हुआ कि एक मुर्गी तो गई तो दाल की पतीली में सीधी छपाक से गिर गई और वहां से जो भागी तो मोरी मतलब होता है नाली नाली में जाकर तेजी से फिसल गई तो वहां पर मौसी जी बेठी मुँँ हाथ धो रही थी तो सारा नाली का कीचड़ उनके मुँँपर जा लगा और इदर सारी की सारी मुर्गीयां ऐसे भाग रही थी जैसे की बिना नकेल का उटो और कोई भी मुर्गी दड़वे में जाने को राजी ना थी दड़वा मतलब मुर्गी के रेखने का स्थान अब इतने मैं किसी ने देखा कि अरे भेड़े हैं चलो भेड़ें आ गई हैं तो उनको दाना खिला दिया जाए लेकिन वो भेड़ें दिन भर की भूकी थी तो दाने का सूप देखकर उस पर जपट पड़ी अब वो ऐसी जपटी के वहाँ से भागना कटन हो गया पर भेड़ चाल मशूर है ना तो उनकी तो बस दाने के सूप पर नजने जमी हुई थी और वो वहाँ से परलांग मारती हुई बरतन लुड़काती हुई इधर उधर जहां उनको जगे मिल रही थी चड़ते उतरते भागती रही और सबको जो भी उनके रास्ते में आता रहा उसको रौंदती रही फिर क्या हुआ जब तूफान गुजर चुका तो ऐसा लगा जैसे जर्मनी की सेना टैंकों और बंबारों सहत उधर से छापा मार कर गुजर गई हुँ जहां जहां से सूप गुजरा भीड़ें शिकारी कुत्तों की तरह गंद सूनती हुई हमला करती गए हजजन मा एक पलंग पर दोपटे से मुहढा के सो रही थी उन पर से जो भीड़ें दोड़ी न तो ना जाने वस अपने में किन महलों की सेर कर रही थी दोपटे में उलजी हुई मारो मारो चीखने लगी इतने में भेड़े सूप को भूल कर तरकारी वाली की टोकरी पर तूट पड़ी वह दालान में बैठी मटर की फलियां तोड तोड तॉल तॉल कर रसुईये को दे रही थी वह अपनी तरकारी का बचाओ करने के लिए सीना तान कर उठ गई आपने कभी भेड़ों को मारा होगा तो अच्छी तरह देखा होगा कि बस ऐसा लगता है जैसे रुई के तकिये को कूट रहे हैं भेड़ को चोटी नहीं लगती बिल्कुल यह समझकर कि आप उससे मजाक कर रहे हैं आप ही पर चड़ बैठीगी जरासी देर में भेड़ों ने तरकारी छिलकों समेट अपने पेट की कडाही में जोग दी अब क्या हुगा कि भेड़ों का तूफान जब गुजर चुका वहाँ से तो कैसा लग रहा था तो लेखी का लिखती हैं कि वहाँ पैसे लग रहा था जैसे जर्मनी की सेना टैंकों और बंबारों सहित उधर से चापा मार कर गुजर की मितलब पूरा घर इतना अस्त व्यस्त इतना बुरी तरीके से आव्यवस्थित हो गया कि पूछो ही मत और फिर वो सूप जिसमें दाना रखा हुआ था वो जहां जहां से जा रहा था तो भेड़ें भी उसको सूंती सूंती उस पर हमला करती हुई करने के लिए चली जा रही थी फिर एक अज्जनमा थी वे एक पलंग पर दुपट्टे से मोढ़के सो रही थी तो भेड़ें उ इतने में भेड़ें सूप को भूलकर तरकारी वाली की टोकरी पर तूट पड़ी अब एक तरकारी वाली आई थी सबजी वाली आई थी सबजी बेचने के लिए तो वो दालान में बैठकर मटर की फलियां तॉल-तॉल कर रसुए को दे रही थी तो जब भेड़ों की सेना पर आई तो इस तरकारी वाली ने अपनी तरकारी का बचाओ करने के लिए हर संभव प्रयास किया वो खड़ी हो गई पर जैसा कि ना भेड़ों के शरीर पर तो उन होता है तो भेड़ों को जैसे कोई मारता है ना तो ऐसे लगता है जैसे रुई का तक ही अकूट रहे हैं तो वही गाल हुआ बेड़ों को चोटने ही लगती बिलकुल ही और पिर बेड़ों को लगता है कि आप उनसे मजाब कर रहे हैं तो वो मारने वाले के साथ खेलने लगती हैं और उन्होंने तरकारी वाली की सारी तरकारी छिलकों सहत अपने पेट में पेट की कडाही मतलब चलकों सहत उसकी सारी तरकारी खा गए और विचारी तरकारी वाली परेशान वहीं पर बैठी रह गए। इधर यह प्रलय मंची थी, उधर दूसरे बच्चे भी लापरवार नहीं थे, इतनी बड़ी फोस थी, जिसे रात का खाना ना मिलने की धमगी मिल चुकी थी, वे चार भेंसों का दूध दूहने पर जुट गए। धुली, बेधुली, बाल्टी लेकर आठा चार थनों पर पिल पड़े। भेंस एकदम जैसे चारों पैर जोड़ कर उठी और बाल्टी को लात मार कर दूर जा खड़ी हुई। तै हुगा कि भेंस की अगाड़ी और फिर काबू में लाकर दूध दूह लिया जाए। बस जूले की रसी उतार कर भेंस के पैर बान लिये गए। पिछले दो पैर चाचा जी की चार पाई के पायों से बांध। अगले दो पैरों को बांधने की कोशिश जारी थी कि भेंस चोकन नी हो गई। छूट कर जो दूफान में फसे हैं। साथ में भूचाल भी आया हुआ है। फिर जल्दी ही उन्हें असली बात का पता चल गया और वह पलंग की दोनों पटियां पकड़े बच्चों को छोड़ देने वालों को बुरा भला सुनाने लगे। अब प्रलय मतला पृत्वी का अंत। तो घर में तो ऐसी प्रलय मतला इतनी आवयावस्था फैल गई बच्चों के द्वारा की पूरे घर के सदस से परिशान हो गया। फिर लेकिन उदार जो दूसरे बच्चे थे वेवी लापरवा नहीं थे। है ना उनको पता था कि काम तो कुछ किया नहीं तो आज तो कुछ खाने मिलने वाला नहीं है तो एक काम किया जाए भैस ही दोह ली जाए और जब भैस दोहने के लिए भैस के पास गए तो भैस पहले से चोकन नहीं थी उसने बाल्टी में एक लाद दी और दूर जाकर खड़ी हो गई अब उन्होंने सोचा चलो भैस के आगे के पैर और पीछे के पैर है ना अगाड़ी पिछाड़ी मतलब आगे के पैर और पीछे के पैर बांद देते हैं फिर काबू में करके फिर उससे दूद दोह लेंगे तो उन्होंने जूले की रसी से भैस के पीछे के पैर तो बांद दिये और वो कहां बांद दिये उन्होंने चाचा जी की चार पानी के ड्रम से टकराई तब उनको समझ में आया कि अरे ये सब क्या है पहले तो ने कुछ समझी नहीं आ रहा था कि आंधी तूफान आई है कि बूचाल आया है क्या हुआ है फिर उन्हें बाद में असली बात समझ में आई कि अच्छा ये भैस के पैरों से मेरी मेरा पलंग बदा हुआ है तो फिर उन्होंने बच्चों को छोड़ देने वालों के लिए बहुत बुरा बला कहा क्योंकि उन्हें बहुत परिशानी हो रही थी ये देखी आप पिक्चर इसमें देखो चाचा जी पलंग पर सोय हुए है और भैस उनको घसीटते हुए ले जा रही और बच्चडा तो खोला ही नहीं इसलिए ततकाल बच्चडा भी खोल दिया गया तीर निशाने पर बैठा और बच्चडे की ममता में व्याकुल होकर बैस ने अपने खुरों को ब्रेक लगा दिये बच्चडा ततकाल जुट गया दूने वाले गिलास कटोरे लेकर लगके क्य बाकी बच्चडा पी गया यह सब कुछ कुछ मिनिट के तीन चौथाई में हो गया अब यह तो बड़ा मज़ा आ रहा था कि चार पाई पर भैस चाचा जी को घसीटे लिए जा रही थी पर बच्चों ने क्या किया बैस का बच्चडा खोल दिया तो बच्चडे को देखकर बैस रुख गई और लेकिन जब बच्चडा तोड़ कर अपनी मा बैस का दूद पीने लगा फिर उसके बाद में बच्चे भी अपने गिलास का टोरी लेकर दूद लगाने के लिए लपके तो बच्चडे ने उन सब को वहां से मार कर भगा दिया अब सारा दूद क्या हु पर भी पड़ गई बाकी बच्चडा पी गया सब कुछ कुछ मिनिट के तीन चौथाई में हो गया घर में तूफान उठ खड़ा हुआ ऐसा लगता था जैसे सारी घर में मुर्गियां भेडें तूटे तसले बाल्टियां लोटे कटोरे और बच्चे थे बच्चे बाहर कि मुर्गियां बाग में हकाई गई मातम सा मनाती तरकारी वाली के आसू पहुचे गए और अम्मा आगरा जाने के लिए सामान बांधने लगी या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे ही रख लो नहीं तो मैं चली माईगी अम्मा ने चुनोती देगी और अबबा ने इसको हात लगाया तो बस रात का खाना बंद हो जाएगा ये लीजिए इन्हें किसी करवट शानती नहीं हम लोगों ने हम लोगों ने भी निश्य कर लिया कि अब चाहे कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पियेंगे है ना तो अब जो कुछ दूद जमीन पर कुछ और सब पूरा का पूरा दूद बचडा भी पी गया मतलब दूद का सारा कोटा ही खत्म अब जो घर में दूफान हुआ था ना उससे ऐसी लगता था कि गर में चारों तरह मुर्गियां गूम रही थी बेड़ें गूम रही थी टूटे तसले पड़े थे बाल्टी लोटे क खाई दे रहे थे फिर सबसे पहले घर से बच्चों को बाहर किया मुर्गियों को बाग में हाका फिर बिचारी तरकारी वाली की सारी तरकारियां वो खा गई थी भेड़ें तो फिर उनको आसू पोचे गया मतलब उनको उनके पैसे दिये और इतना सब करने के बाद जो अगरा जा रही हूं अपने मै के और फिर उनोंने कहा कि यदि ये बच्चा राज करोगे मतलब बच्चों से काम कराओगे तो फिर मैं यहां नहीं रहोगी तो उनकी चेताउनी से अबबा ने क्या किया सारी बटालियन को एक लाइन में खड़ा किया और फिर सब को बहुत और उनसे कहा कि अगर किसी बच्चे ने घर की किसी चीज को हात लगाया तो बस रात का खाना बंद हो जाएगा बच्चों को तो मजा आ गया उनने का चलो अब काम नहीं कर रहे थे तो काम करवाने के पीछे पड़े थे अब जब काम कर रहे हैं तो काम नहीं करवाने के पी बच्चों की आपने एक मज़ेदार सी कहानी पड़ी इसे इसमत चुपताई ने लिखा था लेकिन बच्चों ये बात गलत है न कि यदि आपसे काम बिगड़ता है और आपको डाट पड़ती है तो आपको उस काम को करने में सुधार करना चाहिए ना कि ऐसा सोचना चाहिए क अब तो हम ये काम कभी करेंगे जी नहीं है ना बच्चों ये थोड़ी गलती की लेकिन कहानी वज़ेदार थी ना कितनी कितनी मुसीवतें बच्चों ने घर में फैलाईं कितना कितनी अब यवस्ता की पूरे घर वाले परिशान होगे और घर का क्या बना दिया उन्होंने कूड़ा दान बना के रग दिया है ना चलिए अब इसके शबदार्थ देखते हैं तो इसमें शब्द है दबेल मतलब होता है दब्बू डरने वाला घर मतलब होता है घोर फर्मान राजा ग्या मतलब राजा की आग्या फर्षी फर्ष पर बिचि हुई कुछ भी हो सकता है और दरी, या कालीन, हवाला मतलब होता है, उलेक करना, उद्धरन करना, फे धुवादार मतलब होता है, ताबड तोड, मतलब एक एक कि बाद एक एक, जल्दी जल्दी कुमक मतलब होता है फौजी टुकडी, धींगा मुष्टी, धक्का मुक्डी, लत्पत मतलब होता है सना हुआ तर, दडबा, मुर्गियों के रहने की जगे कहलाती है दडबा, मोरी, गंदे पानी की नाली और तरकारी मतलब कहलाती है सबजियां, सबजी चलिए अब प्रश्न अभ्याज देखें, इसमें कहाणी से प्रश्न पहला लेते हैं, कहाणी में मोटे मोटे किस काम के हैं, किनके बारे में और क्यों कहा गया है जाहिर सी बात है किसके बारे में कहा गया है बच्चों के बारे में कहा गया है क्योंकि परिवार के बड़े सदस्यों को लगता था कि बच्चे कोई काम नहीं करते दिन भर बस खापी कर पड़े रहते हैं इसलिए कहानी में मोटे मोटे किस काम के ये बच्चों के लिए प्रयुक्त किया गया है अब प्रशन नमबर दो देखो बच्चों के उधम मचाने के करण घर की क्या दुरदशा हुई वो तो आपको अभी हमने जो कहानी पढ़ी उससे हमें समझी आगया कि क्या हुए होगा तो बच्चों के उधम मचाने के करण घर की दुरदशा बहुत खराब हो गई घर का सारा सामान अस्तविस्त हो गया और घर कैसा लगने लगा था? कूडा दान के जैसे लगने लगा था सबसे पहले तो दरी पर पानी डाल कर उसे कीचः युक्त बना दिया गया इसके बाद घर के बरतनों से तोड़ फोड की गई ना वो पानी, पेडों में पानी डालने के लिए बरतन लेकर गये थे ना और उन्होंने बरतनों से एक दूसरे की मार पिटाई की थी है ना तो इस तरह से घर के बरतन तूट पूट गए फिर मुर्गियों को इदर अधर दोड़ाया गया उनको दड़बे में बंद करने की कोशिश कर रहे थे ना तो मुर्गियां इदर अधर अधर दोड़ी हैं पद्रों मचवाया गया और इन सब पद्रवों के कारण घर की दर्शा क्या हुई दुर्दशा में बदल गई प्रश्न नम्र तीन है या तो बच्चर आज कायम कर लो या मुझे ही रख लो अम्मा ने कब कहा और इसका क्या प्रिनाम हुआ तो इसका उत्तर है कि ऐसा अम्मा ने जब ये बच्चोंने घर में भयंकर उपद्रों मचा दिया ना तब ऐसा अम्मा ने कहा घर का सारा सामान कचड़े की तरह लग रहा था अम्मा के ऐसा कहने का पलणाम यह निकला कि पिताजी ने सभी बच्चों को एक पंक्ती में खड़ा करके चेतावनी दे डाली कि अगर किसी भी बच्चे ने किसी भी वस्तु को हाथ लगाया तो उसका रात का खाना बंद हो जाएगा तो अम्मा ने जब घर की बुरी दशा देखी घर को इतना अविवस्तित देखा तब उन्होंने ऐसा बोला था कि या तो बच्चर आज कायम कर लो या मुझे ही रख लो और फिर पिताजी ने बच्चों को डराया धमकाया चेतावनी दी यदि किसी भी बच्चे ने किसी भी वस्तु को हाथ लगाया घर की तो उनका रात का खाना बंद कर दिया जाएगा अब प्रश नमबर चार है कामचोर कहानी क्या संदेश देती है तो इसका उत्तर होगा कि कामचोर कहानी बच्चों को जिम्मेदार और कारियो कुशल बनाने का संदेश देती है इसकी अनुसार प्रत्येक माता पिता को चाहिए कि वे अपने बच्चों को अपना काम स्वयम करना सिखाएं और समय आने पर घर की जिम्मेदारियां उठाने के लिए तयार करें कामचोर कहानी से हमें ये संदेश मिलता है कि बच्चों को काम करना आना चाहिए कम से कम अपना काम तो करी लो है ना और प्रतेग बच्चे को अपने माता-पिता की सहायता करना भी अत्यंत आवश्यक है बच्चों को अपनी जिम्मेदारियां उठाने के लिए भी तैयार रहना चाहिए इसलिए कामचोर ना बने बलकि काम करना सीखें और सब के प्यारे सब के प्रिय बने प्रश्न पांच है क्या बच्चों ने उचित निर्णे लिया कि अप चाहिए कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पियेंगे तो आपके अनुसार क्या हो सकता है कि ये निर्णे सही था क्या मेरे हिसाब से तो ये निर्णे बिलकुल भी सही नहीं था बच्चों का ये निर्णाएं कि अब चाहे कुछ भी हो जाए, फिलकर पानी भी नहीं पियेंगे, बिलकुल सर्वता अनुचित है, इस निर्णाएं का सबसे बड़ा कारण उनकी बाल प्रवृत्ती है, बाल प्रवृत्ती मनलब बच्चे ऐसे ही सोचते हैं, कि हाँ अब ऐस किया ना, अब हम ऐसा कभी नहीं करेंगे, तो अब इस पर हमें डाटा, अब हम ये काम कभी नहीं करेंगे, तो ये एक बच्चों की प्रवृत्ती होती है, लेकिन इससे उनके मन में आलसे की भावना बढ़ती जाएगी, यदि एक बार आप काम करना छोड़ देंगे, तो दीरे दीरे यह भावना आलसे में बदल जाएगी और आपका मन आलसे की भावना से भर जायागा, फिर आयू के साथ साथ उनकी यह विचारधारा और भी अधिक पक्की होती जाएगी, यह ना, काम ना करने की, वे जीवन में अपने आप कोई भी कार्या कभी नहीं कर पाए दो अमेशा हम जिस उम्र के हैं, उस उम्र का काम हमें करते अवश्य आना चाहिए, आप छोटे वच्चे हैं तो छोटे-छोटे काम करिए, जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं, तो अपने हिसाब से कामों के कटिनाई इस्थर को बढ़ा करते जाएगी, और काम करना सी अब कहानी से आगे में देखे इसमें प्रशन एक है कि घर के सामान्य काम हो या अपना निजी काम प्रतेक व्यक्ति को अपनी क्षमता के अनुरूप उने करना आवश्य क्यों है तो अब भी घर के सामान्य काम हो या अपना निजी काम सभी को अपनी क्षमता के अनुरूप अपने कारियों को अवश्य करना चाहिए जो विक्ति अपनी क्षमता एवं शक्ति के अनुसार किसी कार्य को करता है उससे उस कार्य को करने में बहुत प्रसन्नता होती है और वह कार्य हमेशा सफल होता है क्षमता योग्यता का परियाय बनकर मनुष्य को प्रेड़ना देती है इसलिए प्रत्यक कारे को अपनी क्षमता के अनुरूप ही करना चाहिए तो सभी को अपनी क्षमता के अनुरूप कारे जरूर करना चाहिए क्योंकि जब हम प्षमता के अनुरूप कारे करते हैं प्रसन्नता से भर उठता है और हमारे साथ साथ हमारे प्रियजनों का मन भी प्रसन्नता से भर उठता है इसलिए प्रत्यक व्यक्ति को अपनी शम्ता के अनुसार कार्य जरूर करना चाहिए अब इसमें प्रश्न दो है भरा पूरा परिवार कैसे सुखद बन सकता है और कैसे दुखद कामचोर कहानी के आधार पर निर्ने कीजिए तो इसका उत्तर होगा भरा पूरा परिवार अलग-अलग परिस्थितियों के अनुसार सुखद और दुखद बनता है कोई भी भरा पूरा परिवार सुखद तब बनता है जब उस परिवार के सदस्य मिल जुल कर रहते हों एक दूसरे का सम्मान करते हों सारा परिवार अपना सारा काम बिल बाट कर करते हैं दूसरी तरफ यही परिवार दुखद तब बन जाता है, जब कुछ ही विक्ति काय करते हैं, और अन्य लोग आराम से आदेश देने का कारे करते हैं, और जब ऐसे आराम पसंद लोगों को काम करना पड़ता है, तब वे बेमन से काम करते हैं, और काम बिगाड कर नई जब बच्चों से काम कराया गया, तो उन्होंने घर में भयंकर उपद्रों मचा दिया, घर का सारा सामान कचडे की तरह कर दिया था, घर की शांती अशांती में बदल गई थी, इस तरह से हम कह सकते हैं, जब तक घर का प्रत्येक सदस्य अपने घर की कारियों में रुची बनाने के लिए हमेशा घर के कामों में सहयोग करना चाहिए क्योंकि धर का कार्य करने का जिम्मा सिर्फ मा का नहीं होता है आपको भी उसमें काम जरूर करना चाहिए जिससे कि आपके मा को सहायता भी मिलेगी और वे प्रसन्ने भी रहेंगे अब प्रशन तीन है कि बड़े होते बच्चे किस प्रकार माता पिता के सहयोगी हो सकते हैं और किस प्रकार भार कामचोर कहानी के आधार पर अपने विचार व्यक्ति कीजिए तो इसका उत्तर होगा बड़े होते बच्चे माता पिता के सहयोगी हो सकते हैं अपने आप स्कूल के लिए तैयार होना, अपने सामान व्यवस्तित रखना, घर को व्यवस्तित रखने में मा की सहायता करना, इसके विप्रीत, यदि बच्ची स्वयम अपना कार्य करना नहीं सीखेंगे, तो वे बड़े होने पर कोई भी कार्य ठीक से नहीं कर पाएंगे, उनको जब कोई भी कारे करना पड़ेगा तो वे काम्चोर कहानी के बच्चों की तरह सारे काम को तहस नहस कर देंगे और माता पिता को समाज में शर्मिंदा होना पड़ेगा. परिणाम सरूह माता पिता पर अपने काम के लिए निरवर रहने वाले बच्चे उन पर भार ही बनेंगे इसलिए माता पिता को बच्चों की उम्र और रुची के अनुसार ही उन्हें धीरे-धीरे कारिय सिखाना चाहिए जिससे उनमें कार्ये के प्रती रुची तथा लगनुत बन हो और वे अपने माता पिता के सहयोगी बन सकें ठीक, तो बड़े होते बच्चों को अपने माता पिता के सहयोगी बनना चाहिए ना कि उन पर भार है ना कामचोर कहानी एकल परिवार की कहानी है या संयुक्त परिवार की इन दोनों तरह के परिवारों में क्या क्या अंतर होते हैं तो इसका उतर होगा कि कामचोर कहानी संयुक्त परिवार की कहानी है और इन दोनों में अंतर इस प्रकार से होगा एकल परिवार में सदस्यों की संग्या तीन चारी होती है जबकि संयुक्त परिवार में तो दादा दादी, ताओ जी, ताई जी, चाचा चाची, भूपा जी, उनके बच्चे, माता पिता और बच्चे भी साथ मिलकर रहती हैं सायुक्त परिवार में सभी सदस से जीवन के सुख दुख का सामना एक साथ मिल्जूल करते हैं, जबकि एकल परिवार में जीवन के सुख दुख का सामना अकेले ही करना पड़ता है, तो दोनों ही तरह के परिवारों की अपनी अपनी विशेष्टाएं हैं, एकल परिवार मे बच्चे ज़्यादा आत्मे नर्भर बनते हैं क्यों क्योंकि वे अपना काम स्वयम करते हैं और अपनी जिम्मेदारियां उठाते हैं जबकि संयुक्त परिवार में काम करने वाले हाथ सहायता करने हवाले हाथ बहुत सारे होते हैं कि बच्चों को काम करने की ज़्यादा आवश्यक्ता नहीं पड़ती है तो इस तरह से संयुक्त परिवार और एकल परिवार दोनों की अपनी अपनी विशेषता हैं चलिए अब भाशा की बात की बात कर लेते हैं तो इसमें प्रशन है कि धुली बे-धुली बाल्टी लेकर आठ हाथ चार थनों पर पिल पड़े धुली शब्द से पहले बे लगा कर बे-धुली बना है जिसका अर्थ है बिना धुली बे एक उपसर्ग है आप भी नीचे लिखे उपसर्गों से बनने वाले शब्द खोजिए हैं तो उपसर्ग और शब्द हैं उपसर्ग है बे वह शब्दांश जो की शब्द के प्रारंव में लगकर उसे एक नया अर्थ प्रदान करता है तो वह उपसर्ग है तो अब उपसर्ग के रूप में यहां पर हमारे पास है बे प्रो आ भर बद अब इनको आगे लगा कर किसी भी शब्द के और हमें नए शब्द बनाना है तो इमान, इमान के आगे बे लगा तो बे इमान, घर के आगे बे लगा तो बे घर, चैन के आगे बे लगा तो बे चैन, होश के आगे बे लगा तो बे होश, अब बल के आगे प्र लगा दिया तो प्रबल, प्रसन, प्रगति, प्रवाहित, आ, आ चरण चरन के आगे आ लगा दिया श्रम के आगे आ लगा दिया तो आश्रम कुल के आगे आ लगा दिया तो आकुल जन के आगे आ लगा दिया तो आजन अब है भर तो पेट के आगे भर लगा दिया तो भर पेट भर पूर, भर सक, भर मार अब इसी तरह से बद तो नाम के आगे बद लगा दिया तो बदनाम बदबू, बू के आगे बद लगा दिया तो बदबू बदमाश, बदकिस्मत तो इस तरह से आपने देखा कि कुछ शब्दांशों को जब शब्दों के आगे हम जोड़ देते हैं तो हम उत्तर के रूप में एक नया शब्द पाते हैं और उसके साथ ही उस शब्द का अपना स्वयम का एक भिन्न अर्थ होता है तो इस तरह से ये उपसर्ग का प्रयोग है तो मुझे आशा ही नहीं पूरा विश्वा से बचो कि आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद